आप सभी लोगों का स्वागत है कच्छा दस्की इंग्लिस में आज हम लोग चैप्टर टू देख रहे हैं पुर्टरी का दा पसलम आफ लाइफ पसलम का मतलब होता है इस्तुति या फिर जागरण या गान लाइफ का मतलब जीवन का तो लेशन का नाम है जीवन का गान यान की पसलम आफ लाइफ इसने कमपोश्ट किया हैaria बात करते हैं पुर्हम का अर्थ फर्स लाइन है लाइफ इज रियल लाइफ मीज जीवन रियल माने वास्तविक जीवन वास्तविक है लाइफ इज अर्नेश्ट लाइफ मीज जीवन जीवन जो हमारा है अर्नेश्ट माने होता है गंभीर लाइफ मीज जीवन Ernest माने गंभीर जीवन गंभीर है जीवन रियल है वास्तविक है और जीवन क्या है गंभीर है And the grave Grave माने कब्र होता है Is not its goal माने लच्छ तो कब्र ही इसका लच्छ नहीं है Dust, Dao, Art Dust माने धूल होता है दाव मतनब यूँ तुमारे लिखा गया है Dow returnist धूल है यानि तुम धूल हो Dust returnist धूल में ही मिल जाओगे तुम धूल हो धूल में ही मिल जाओगे Is not spoken for the soul Is not नहीं कहा गया है यहा बात आत्मा के लिए नहीं कहा गया है जीवन वास्तविक है जीवन गंभीर है कब्र ही इसका अंतिमल अच्छे नहीं है तुम धूल हो यानि तुम मिट्टी के ही बने हो और मिट्टी में ही मिल जाओगे इस नाट स्पोकेन आफ स्वल यह आत्मा के लिए नहीं कहा गया है नेक्स्ट लाइन है नाट इंज्वाइमेंट यानि इंज्वाइमेंट मिस होता है खुसी नाट इंज्वाइमेंट यानि खुसी नाहीं खुसी एंड नाट सारो और नाहीं दुख इस अवर दिस्टिंक्ट इंड और वे दिस्टिंक्ट माने होता है भाग में लिखा हुआ तो सुख और दुख जो होते हैं ये इस अवर डिस्टिंट इंड और वे इन्ही को मेंद रूप से मा लेना ये भाग में लिखा है ये रास्ता नहीं है But to act that is tomorrow Act means होता है कार करना बलकि कार करते रहना is tomorrow आने वाले कल के लिए हमें कार करते रहना चाहिए आने वाले कल के लिए फाइंड मीस होता है पाना further than today further माने आगे than today मतलब आज से हमें कार करते रहना चाहिए ताकि जो हमारा कल है हमें आज की तुलना में आगे ले जाए इन्दा वर्ड यानि इस दुनिया में या इस संसार में बोर्ड फिल्ड आफ बैटल बोर्ड का मतलब होता है विसाल या विसरत फिल्ड आफ बैटल बैटल माने होता है युद्ध तो युद्ध का विसरत मैदान तो दुनिया के इस विसरत मैदान में इन्दा बीवैक आफ लाइफ बीवाय का मतलब होता है पड़ाओ में तो दुनिया के विश्रत युद्ध छेत्र में जीवन के पड़ाओ में Be not like dumb Be not like dumb Be not like dumb भी मतलब होना होता है Like मतलब कीता रहा Dumb मतलब गूंगे कीता रहा तो दुनिया के विश्रत छेत्र में जीवन के आस्थाई पढ़ाओं में गूंगे जैसे ड्राइवन कैटल, मिस मवासियों जैसे मत बनो बी ए हीरो, हीरो मिस नायक बनो, बी मतलब होना, आप हीरो बनिये इंदा स्ट्राइफ, स्ट्राइफ माने संघर्स, संघर्स के आप हीरो बनिये लेट अस, लेट अस, लेट अस मिस होता है आओ, दिन माने तब, बी अप एन डूइंग, बी अप मतलब आगे के ओर डूइंग माने लग जाएं, आओ हम आगे कार में लग जाएं, विद ए हर्ट, यानि अपने हिर्दय से, फॉर एनी फेट, फेट माने होता है हमारा भाग, तो आओ हम लोग अपने कार में लग जाएं, अपनी पूरे हिर्दय से, पूरे मन से, फॉर एनी फेट, फेट में होता है भाग, बिना भाग की चिंता की होए, इस्टिल एचीविंग, इस्टिल पर्श्विंग, लर्न टू लेबर एन्टू वेट, इस्टिल का मतलब होता ह है सदैव एचीव माने प्राप्त करना, इस्टिल पर्श्विंग, यानि कि हमें सदैव आगे बढ़ते प्राप्त करते रहना चाहिए, यानि सफलता की बात करने हैं, सदैव सफलता प्राप्त करते रहना चाहिए, और पर्श्विंग का मतलब है अनुसरण करना, यानि उस फल हमें मिलते जाएंगे फल का इंतिजार रहना चाहिए उसकी अभी चिंता नहीं करनी चाहिए तो कहने का मतलब यह था तो आप लोगों को यह पोयम क्लियर हो गई होगी तो नेक्ट वीडियो में इसकी हम सेंटर आइडिया देखेंगे थैंक यू